Tata Consumer प्रोडक्ट के अंदर आप सभी को मैंने एंट्री करा दी थी दोस्तों 540 लेवल के पास। अगर एंट्री करना चाहते हैं तो 540 लेवल के पास आप सभी एंट्री कर सकते हैं। ये बात आपको मैंने मेरे पिछले वीडियो में बता दी थी। उसके बाद स्टॉक रिवर्सल गया तो भी आप 510 और इसके अंदर नेक्स्ट पॉसिबिलिटी लेवल है 490 आप सभी को देखने को मिलेगा, ये बात भी बता दी थी। और इधर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, ये लेवल्स पे 510 490 पे करिए, ये बात आप लोगों को मैंने क्लियर कर दिया था। अगर आप चाहते हैं तो मेरा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं। एवरेज स्ट्रैटेजी इतने दूर क्यों बताता हूं, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो भी स्टॉक्स के अंदर जो भी अपमूव देखने को मिलता है, चाहे वो Tata Consumer प्रोडक्ट हो, गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट हो, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड हो, ऐसे स्टॉक्स के अंदर हमें दूर दूर के ही लेवल के एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करनी होगी। अब आप देख सकते हैं इस स्टॉक के अंदर 510 लेवल के नीचे ही हमारा स्ट्रैटेजी बन चुका है और स्टॉक 505 पे यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। 510 के ऊपर स्टॉक 520 जाए, 540 भी जाए, जिधर आप एंट्री करें उधर आप सभी को डबल से ट्रिपल प्रॉफिट होगा Tata Consumer प्रोडक्ट के अंदर। अगर आप फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो भी अभी आप Tata Consumer प्रोडक्ट के अंदर फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आप लोगों के सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Tata Consumer प्रोडक्ट के ऊपर। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए और मैं आज के दिन जो भी टारगेट्स बता रहा हूं वो टारगेट्स आप सेवेंथ अक्टूबर से लेकर थर्टींथ अक्टूबर तक भी आप ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आप देख सकते हैं क्योंकि ये already up trend line break कर रहा था 580 और 590 के लेवल के पास। अगर ये रिवर्सल होगा तो हमें नज़दीक से नज़दीक लेवल जो भी इसके अंदर अप ट्रेंड 460 और 420 से अप ट्रेंड देखने को मिली हमें, अगर लेवल्स में रिकवरी लेगा तो नज़दीक से नज़दीक लेवल इसके अंदर 460 देखने को मिलेंगी। अगर ये इतना दूर ब्रेक नहीं कर पाया तो देखिए 490 और 480 से ये अपमूव लेते हुए दिखेगा। अगर 480 टच नहीं कर रहा है तो हम लोग टारगेट मिस हो जाएंगे। इसीलिए आप सभी को मैंने बता दिया था कि 510 और 490 के पास हम लोग एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे। जो भी 540 पे लेके मेरा पिछला वीडियो 510 और इसके अंदर 490 पे एवरेज करें, आप देख सकते हैं 410 के नीचे ही आप सभी का ओवरऑल एवरेज बन चुका है दोस्तों। अब आपको 510 के ऊपर ही स्टॉक ऊपर जाने लगा, जो नीचे लेवल पे ओवरऑल एवरेज बना है 510 से 520 भी जाने लगा आपको प्रॉफिट होगा, 540 भी जाने लगा तो आपको प्रॉफिट होगा। आपको ये बात मैं नक्की बता सकता हूँ, अगर ये 540 लेवल जाने लगा आर एस आई अबव आपको 60 भी देखने को मिलेगा R S I above fifty six level भी आपको देखने को मिलेगा दोस्तों इस स्टॉक के अंदर। अगर आप फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो स्टॉक में फ्रेश एंट्री करिए, स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ दिखा तो आप 490 पे एवरेज कर सकते हैं। आपका इसके अंदर नीचे से नीचे 500 लेवल के नीचे ही ओवरऑल एवरेज बनेगा दोस्तों, ये बात आपके लिए साफ है। अब देखिए इसके अंदर जो भी रिवर्सल आने वाली थी उस रिवर्सल के बारे में तो वीडियो में अपलोड कर दिया था, बता भी दिया था, एंट्री भी बता दी थी, उसके ऊपर स्ट्रैटेजी कैसे मेंटेन करें ये भी बता दी थी। आप देख सकते हैं 540 के बाद इसके अंदर जो भी इधर अपमूव देखने को नहीं मिला है और स्टॉक इधर से लेके इधर भी कौन सा भी गैप अप ओपनिंग और गैप डाउन क्लोजिंग भी नहीं दिया है। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर एक ही गैप अप ओपनिंग हुई थी, वो हुई थी ये लेवल के पास। आप इधर देख सकते हैं, ध्यान से देखिए, ये लेवल के पास गैप अप ओपनिंग हुई है। अगर स्टॉक यहाँ से भी रिवर्सल लेगा तो दोस्तों ये लेवल जो आपको 490 दिख रहे हैं, पहले से आपको मैं बताते आ रहा हूँ 490 लेवल इधर ही आपको फिर से एंट्री करनी होगी। पॉसिबिलिटी फिर से जो इसके अंदर इधर गैप अप ओपनिंग हुई है, इधर ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी है रिटर्न आने का स्टॉक का। तो देख सकते हैं आप, अगर आगे बढ़ा तो 540 डबल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाएंगे, अगर रिवर्सल जाएगा तो स्टॉक आप फिर से 490 के पास एवरेज कर सकते हैं, जो भी एवरेज स्ट्रैटेजी मिस हुए हैं। अगर जो भी फ्रेश एंट्री भी करना चाहते हैं इस लेवल पे फ्रेश एंट्री करके 490 पे आप एवरेज करके बिलो 500 का ओवरऑल एवरेज बना के चल सकते हैं दोस्तों। ऐसे ही स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, आपको डबल से triple profit Tata consumer product के अंदर देखने को मिलेगी ही मिलेगी। अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए, और बन जाइए दोस्तों Hyper Trade फैमिली के मेंबर। और एक बात, आपको मेरे telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज का दिन है six October 2020 Tuesday. Tata consumer product का क्लोजिंग है दोस्तों 505.60 पैसा। ये जो मैं टारगेट्स निकाला हूँ, टारगेट सेवेंथ अक्टूबर 2020 वेडनेसडे के लिए, यानी कल के लिए निकाला हूँ। कल के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी मिले, सेलिंग लेवल का भी अपॉर्चुनिटी मिले। कल लाइव मार्केट के अंदर आप मेरे लेवल्स पे ट्रेड कर सकते हैं। कल मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं मेरे लेवल्स, मेरे टारगेट स्टॉप लॉस पे, तो आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अगर लेवल्स पे एंट्री हो गई है तो targets immediate and stop loss भी इमीडिएट लगा लीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा।